आप में से कितने लोगों को लगा था कि जब chatgpt आया था तो google खत्म हो जाएगा? सही बताना नीचे कमेंट करके। लेकिन आपको बताऊं, अब जल्दी ही chatgpt के दिन लदने वाले हैं, क्योंकि google लेके आया है अपना नया टूल GEMINI। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं GEMINI के बारे में, वो किस तरह से ChatGPT को टक्कर दे सकता है और उससे कहीं बेटर काम कर सकता है आपके लिए। GEMINI को भी हाल फिलहाल में ही लॉन्च किया गया है और GEMINI को एक्सेस करने के लिए आपको सिर्फ google पे टाइप करना है GEMINI। ऐसा करते ही यहाँ पे आपको कई रिजल्ट मिलेंगे। अभी फर्स्ट पे तो नहीं आएगा क्योंकि google ने भी हाल फिलहाल में बार्ड लॉन्च किया था और बार्ड को ही कन्वर्ट करके GEMINI बना दिया गया है। तो यहाँ पे जैसे आप GEMINI टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको google डीप माइंड और Gemini dot Google dot com का रिजल्ट मिलेगा। आप चाहे इस लिंक पे क्लिक करेंगे तब भी GEMINI पे पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा welcome to the Gemini era, यानी GEMINI के युग में आपका स्वागत है। और ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस बन चुका है। यहाँ पे आपको क्लिक करके चले जाना है चैट विद GEMINI पे और आपका जो GEMINI अकाउंट है वो खुल जाएगा। अगर आप जीमेल अकाउंट से लॉगिन कर रहे हैं तो आपका नाम ऊपर लिखा हुआ आएगा, hello Abhimanyu, how can I help you today, ये आपके सामने लिखा हुआ आ जाएगा। अब ये क्या-क्या कर सकता है, chatgpt से कैसे अलग है, क्या-क्या इसके फीचर्स हैं, हम जल्दी से समझने वाले हैं। तो ChatGPT के बजाय अगर GEMINI में देखें तो सबसे बड़ा अपडेट किया गया है कि अब ये आपके लिए इमेजेस भी बना सकता है। दूसरा जो सबसे बड़ा अपडेट है, GEMINI आपसे चैट तो कर ही सकता है, साथ में आपके जो पर्सनल डॉक्यूमेंट्स हैं या यूट्यूब वीडियोज़ हैं उनके रिजल्ट्स भी आपको लाके दे सकता है। जैसे मेल लिख सकता है, अगर google ड्राइव में कोई डॉक्यूमेंट सेव है और आपको उसे समराइज कराना है तो कर सकता है। और भी बहुत सारे काम कर सकता है। तो जल्दी से हम यहाँ सीखने वाले हैं कि कैसे कैसे ये सारे काम करेगा और कैसे GEMINI वर्क करता है। तो सबसे पहले इंटरफेस देख लेते हैं। GEMINI का जो इंटरफेस है बहुत ही नीट एंड क्लीन है। आप यहाँ सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको यहाँ पे दो मोड दिखेंगे, डार्क थीम आप कर सकते हैं और जो लाइट थीम है वो आप रख सकते हैं। यहीं पे योर पब्लिक लिंक का ऑप्शन दे रखा है और यहाँ पे रियल टाइम रिस्पॉन्स का ऑप्शन दे रखा है। इसके अलावा यहाँ पे एक्सटेंशन का एक ऑप्शन और दे रखा है। जैसे मैं बता रहा था कि GEMINI में कुछ अपडेट्स किए गए हैं जो ChatGPT से इसे बिल्कुल अलग बनाते हैं और बहुत ही बेहतरीन बनाते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Gemini extensions help you bring it all together लिखा हुआ मिलेगा और नीचे आपको Google flights, Google hotel, Google maps, Google workspace और यूट्यूब का ऑप्शन दिखेगा। अब ये सारी चीज़ क्या है, देखो अगर ये एक्सटेंशन ऑन है तो आपके जो google फ्लाइट्स हैं, आपके अकाउंट से जुड़े हुए जो google होटल्स के रिजल्ट हैं, आपके google मैप के जो रिजल्ट हैं, आपकी google ड्राइव, जीमेल और डॉक के जो रिजल्ट हैं वो आपको यहीं पे मिल जाएंगे। इसके अलावा जो यूट्यूब चैनल आपका कनेक्टेड है आपके अकाउंट से, उसके रिजल्ट भी ये आपको यहीं पे दिखा देगा। अब कैसे दिखाएगा मैं आपको समझाऊंगा। तो अगर आप चाहते हो कि आपके जो पर्सनल रिजल्ट्स हैं वो आपके GEMINI अकाउंट पे आपको शो हो, और ऐसा नहीं है पब्लिक हो जाएंगे, आप ये मत चिंता करिएगा, ये रिजल्ट्स आप ही को दिखेंगे, पब्लिक नहीं होंगे, ऑनलाइन नहीं जाएंगे कहीं भी।
क्योंकि जीमेल के पास आपका वैसे भी सारा डाटा है, अगर वो चाहेगा तो वैसे भी ऑनलाइन कर देगा। तो ये एक प्राइवेट आपका एक तरह से सर्च इंजन रहेगा, एक प्राइवेट आपका चैट सर्वर रहेगा, आप अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ में यहाँ पे काम कर सकते हो। तो अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे GEMINI के साथ में अपने डॉक्यूमेंट को कनेक्ट करके रखना है तो करो, नहीं तो यहाँ से इस तरह से आप इसको ऑफ भी कर सकते हो या डिसेबल कर सकते हो। ठीक है, अभी मैंने यहाँ पे google मैप और google वर्क स्पेस और यूट्यूब को ऑन रखा है। इसके अलावा अब हम चले जाते हैं न्यू चैट के ऑप्शन पे। अब जैसे न्यू चैट के ऑप्शन पे आप जाएंगे तो यहाँ पे जैसे नीचे हर किसी लैंग्वेज मॉडल सॉफ्टवेयर में मिलता है आपको चैट करने का ऑप्शन या प्रॉम्प्ट डालने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको इमेज अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, साथ में आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन मिलेगा। ये बहुत सिंपल सा आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब कोई हम इससे चीज़ पूछते हैं, आ, मैं बिल्कुल जैसे किसी से पूछा जाता है बिल्कुल वैसे ही पूछूंगा कि तुम कौन हो। अच्छा, ये कई सारे भाषाओं को सपोर्ट करता है। अब तो विश्व की हर भाषा को सपोर्ट कर रहा है, तो सारी भाषाओं को सपोर्ट करेगा। आप हिंदी या इंग्लिश में इसमें लिख सकते हो। तो मैंने हिंदी में लिखा तुम कौन हो, और मैं जैसे एंटर करूंगा तो ये मुझे यहाँ पे इसका आंसर देना शुरू करेगा। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया मैं बार्ड हूँ, google ने मुझे बनाया है, जो एक बड़ा भाषा मॉडल है और मुझे टेक्स्ट कोड करके विशाल डेटाबेस के लिए प्रशिक्षित किया गया है। अब देखो यहाँ पे जैसे ये आएगा तो यहाँ पे आपको ड्राफ्ट का ऑप्शन दिखेगा। आपने जो प्रॉम्प्ट डाला उसके आधार पे इसने ये आंसर किया। अब यहाँ पे देखो हमें और क्या-क्या मिल जाता है। सबसे पहले तो आप अपने जो आपने प्रश्न पूछा है उसको यहाँ पे एडिट कर सकते हो। यहाँ पे एडिट करके आप दोबारा पूछोगे दोबारा से लिख देगा। अब मैं यहाँ पे एडिट करके अगर GEMINI लिखूंगा, मैंने पूछा इससे GEMINI क्या है, तो मैंने फिर से इसे अपडेट किया। अब मुझे आंसर मेरे अब दोबारा जो मैंने प्रश्न पूछा है उसके आधार पे मिलेगा। तो यहाँ पे भी देखो वही आंसर आया, GEMINI एक आधुनिक कृत्रिम बुद्धिमत्ता या एआई technology है, और इसने इतना बड़ा आंसर मुझे यहाँ पे लिख के दे दिया है। इसके साथ में यहाँ पे आपको शो ड्राफ्ट का ऑप्शन दिखेगा, जिसमें आपको तीन ड्राफ्ट मिलेंगे। अगर आपको ये वाला नहीं समझ में आता आंसर तो आप इस पे क्लिक कर सकते हो, और अगर ये वाला भी नहीं समझ में आता तो आप इस पे क्लिक कर सकते हो। ठीक है, आप इस आंसर को सुन सकते हो। तो जैसे आप यहाँ माइक पे क्लिक करोगे तो ये जो chatgpt की तरह google ने जो एआई बनाया है ये आपको बोल के भी बता देगा। अगर आपको इन तीनों में से कोई समझ में नहीं आता तो आप यहाँ पे दोबारा से अपने आंसर को रीजनरेट करा सकते हो, तो फिर से एक नया आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो देखो इसने एक इस बार ना बड़ा अलग ही आंसर दिया है। इसने एक आयुर्वेदिक औषधि के बारे में बताया कि भाई इस नाम की एक औषधि भी होती है। ड्राफ्ट्स में हम चले जाएंगे तो यहाँ पे फिर से आपको एआई मॉडल वाला जो आंसर है वो मिल जाएगा। और देखो यहाँ पे भी आपको एक आंसर मिलेगा, GEMINI एक बड़ा भाषा मॉडल है जिसे बार्ड भी कहा जाता है। अब नीचे आ जाते हैं, नीचे आपको यहाँ पे कुछ और ऑप्शन मिलते हैं जिसमें आपको यहाँ पे गुड रेस्पॉन्स और बैड रेस्पॉन्स देना है। यहाँ पे आपको मॉडिफाई रेस्पॉन्स का ऑप्शन मिलता है जिसमें shorter, longer, simpler, more casual और मोर प्रोफेशनल का ऑप्शन मिलता है। आपको लगता है नहीं ये जो मैंने लिखवाया है ये थोड़ा सा छोटा होना चाहिए था, तो आप इस पर क्लिक कर दो। तो अब जो जानकारी काफ़ी लंबी चौड़ी दी गई थी वो शॉर्ट फॉर्म में आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। मानो आपको किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पे डालना है जहाँ पे छोटी जानकारी की आवश्यकता है, तो वो छोटी सी जानकारी आपको यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में मिल जाएगी। अगर आपको लगता है नहीं छोटा नहीं चाहिए था मेरे को तो थोड़ा सा सिंपल भाषा में चाहिए था तो मोर सिंपलर आप पे क्लिक कर दोगे तो आपका जो आंसर है वो बहुत सिंपल भाषा में, जैसे मानो बच्चों को समझाने के लिए है या किसी ऐसे व्यक्ति को समझाने के लिए है जो नॉन टेक्निकल है, तो उसका आंसर यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। और मोर प्रोफेशनल जैसे आप लिखेंगे तो मोर प्रोफेशनल एक आंसर, बहुत अच्छा सा प्रोफेशनल आंसर ये यहाँ पे बना के दे देगा। एक बार कैजुअल और हम करके देख लेते हैं कि अगर ये कैजुअली हम इसे पूछते तो कैसे आंसर करता, जैसे हम आम बातचीत में बात करते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो देखो यहाँ पे इसने बहुत ही एक कैजुअल आंसर हमें बना के दे दिया है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है शेयर का ऑप्शन। अब ये शेयर तीन तरह से आपको मिलेगा। एक तो आप सिंपल शेयर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक पब्लिक लिंक जनरेट हो जाएगा और इसको आप व्हाट्सएप पे कहीं भी ग्रुप में डाल दोगे, सब लोग उस आंसर को देख पाएंगे। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। क्रिएट पब्लिक लिंक हम जैसे करेंगे तो यहाँ पे इस वाले आंसर का एक पब्लिक लिंक मुझे मिल जाएगा और यहाँ पे शेयर के ऑप्शन आ जाएंगे। लिंक्डइन पे शेयर करा सकते हैं, फेसबुक पे, एक्स पे या रेडिट पे। मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इसको कराता हूँ व्हाट्सएप पे शेयर और फिर देखता हूँ कि इसका जो पब्लिक प्रोफाइल है वो कैसे ओपन होगा। तो मैं व्हाट्सएप वेब को ओपन कर लूँगा और यहाँ से मैं इसको पब्लिक प्रोफाइल में शेयर करा के देखता हूँ। अब मैंने ये शेयर कराया और ये आर्टिकल यहाँ पे आ गया। अब पब्लिक लिंक को हम ओपन करेंगे तो ये जो इस समय पेज आप देख रहे हैं, ये जो मैंने आर्टिकल शेयर कराया था, पब्लिक लिंक है ये उसका। और यहाँ पे देखो लिखा हुआ आ रहा है पब्लिश्ड 12 फरवरी 2024 ग्यारह बज के तेईस मिनट पे, और यहाँ पे ये GEMINI क्या है और पूरा जो आर्टिकल है वो आ गया है। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे जैसे आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू दिस चैट, तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप तुरंत से उस चैट के ऊपर ही दोबारा पहुंच जाएंगे। इसके बाद जो अगला ऑप्शन मिलता है वो मिलता है एक्सपोर्ट टू डॉक्स, यानी google डॉक में अगर इस आर्टिकल को ले जाना चाहते हैं और कुछ एडिटिंग करना चाहते हैं तो सिंपल इस पे क्लिक कर दीजिए और ये आर्टिकल आपका google डॉक में ओपन हो जाएगा और उसमें आप जो भी चेंजेस करना चाहें, जो भी एडिटिंग करना चाहें कर सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट में उसको प्रिंट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखो कि नीचे आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा, न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएटेड। अब यहाँ से जैसे आप ओपन डॉक्यूमेंट करोगे तो वही GEMINI के बारे में जो आर्टिकल हमने लिखा था वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा इस तरह से। ठीक है, और जो लास्ट ऑप्शन है वो है ड्राफ्ट इन जीमेल। अब देखो GEMINI से आपको ईमेल लिखवाते हो दो दिन की छुट्टी के लिए, पाँच दिन की छुट्टी के लिए, वो ईमेल भी लिख देगा और आपके मेल में ड्राफ्ट भी कर देगा। तो मैं मेल लिख के दिखा देता हूँ। तो देखो यहाँ पे इसने एक मेल तैयार किया है जिसे आप एडिट कर सकते हैं जीमेल के अंदर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम शेयर का बटन दबाएंगे और ड्राफ्ट इन जीमेल पे क्लिक कर देंगे। अब ये जो सारा मेल तैयार हुआ है ये जीमेल के अंदर चला जाएगा और देखो यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आएगा न्यू ईमेल क्रिएटेड। अब ओपन जीमेल पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो मुझे ये वहीं पे ले जाएगा। देखो ये ड्राफ्ट तैयार हो गया। अब यहाँ पे आप अपना जो भी चीज़ है बीच की उन्हें चेंज कर सकते हो और एक मेल यहीं से यहीं सीधे के सीधे भेज सकते हो। बाकी सारी जो जानकारी है आप यहाँ से डिलीट कर दो जो आपको नहीं चाहिए, और जो जानकारी आपको चाहिए वो आप यहाँ पे रखो। तो ये एक मेल है जो ड्राफ्ट में बन गया और यहाँ से सीधे मैं मेल कर सकता हूँ किसी को।
तो इसके बाद जो अगला ऑप्शन आता है वो आता है google का डबल चेक रेस्पॉन्स। आप इस पर आप डबल चेक करोगे और ये जो आपने लिखा है इसको आप google से चेक कर सकते हो, जो आपने लिखा है वो सही है या नहीं है। तो check complete, no result found, तो इसके बारे में तो कोई रिजल्ट मिलेगा नहीं, हाँ इसके बारे में मिल सकता है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और GEMINI के बारे में जो जो रिजल्ट google पे होंगे वो मुझे यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये यहाँ पे देखो GEMINI क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मिल गई। मैं GEMINI क्या है पे क्लिक करूँगा और मैं सीधे सीधे google पे पहुँच जाऊँगा। देखो जब किसी रिजल्ट के आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे सर्च रिलेटेड टॉपिक भी लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पे देखो कि आ, मैं शादी में छुट्टी मांगने के लिए पत्र कैसे लिखूँ, मैसेज करने के लिए छुट्टी कैसे मांगते हैं, ये भी यहाँ पे आपको लिखा मिल जाएगा और सीधे सीधे जो रिजल्ट है वो google पे पहुंच जाएगा। अब बात करते हैं GEMINI के सबसे बड़े जो अपडेट है उसके बारे में कि ये इमेज बना लेता है। तो हम यहाँ पे GEMINI को कुछ प्रॉम्प्ट्स देंगे जिसके आधार पे हम GEMINI से इमेज बनवा के देखेंगे। तो मैंने GEMINI को हिंदी में कुछ प्रॉम्प्ट्स दिए थे तो ये इमेज नहीं बना पाया था। तो मैंने यहाँ पे इंग्लिश में प्रॉम्प्ट लिखा है create an image of a monkey eating a banana while using a computer, कि एक बंदर है जो केला खा रहा है और साथ में कंप्यूटर भी यूज़ कर रहा है। मैंने जो प्रॉम्प्ट है वो एंटर किया। अब देखते हैं कि GEMINI वो इमेज बना पाता है और इमेज की जो क्वालिटी है वो कैसी रहती है, और जो एआई सॉफ्टवेयर्स हैं जो इमेज जनरेट करते हैं क्या उसके जैसी क्वालिटी हमें दे पाता है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि GEMINI ने मुझे अभी फ़िलहाल के लिए जो तीन इमेजेस हैं वो बना के दी हैं और यहाँ पे आप देखो कि इमेज की क्वालिटी किस तरह की है। एक बंदर है जो केला खा रहा है, देखो उसके आगे कीबोर्ड रखा हुआ है। दूसरी वाली इमेज को भी चेक करके देख लेते हैं, यहाँ पे भी कुछ इस तरह की इमेज इसने मुझे बना के दिया है और ये एक तीसरा इमेज है। अगर आप इन इमेजेस से संतुष्ट हैं तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ पे जनरेट मोर पे क्लिक करके इससे और भी इमेजेस तैयार करा सकते हैं। तो यहाँ पे भी दो इमेज ये मुझे और बना के देगा। तो देखो यहाँ पे ये दो इमेज और आ गई हैं। अब आप किसी भी इमेज को अगर डाउनलोड करना चाहते हो तो बस उस पर क्लिक करो और यहाँ पे देखो कॉर्नर पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा या फिर आपको यहाँ पे भी डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप उस इमेज को डाउनलोड कर सकते हो। अब सबसे बड़ा प्रश्न, क्या ये इमेज डाउनलोड करने पे उस पर कोई लोगो वगैरह आएगा, जैसे आप अडोब फायरफ्लाई से डाउनलोड करते हो तो आता है। तो देख लेते हैं। अब इस इमेज को हम ओपन करके देखेंगे तो देखो कुछ इमेज इस तरह की है और इमेज की जो क्वालिटी है आप देख सकते हो कितनी बढ़िया है और यहाँ पे कहीं भी कोई वाटरमार्क और लोगो नहीं है, यानी GEMINI की जो इमेजेस बनेंगी वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए। चलिए अब एक दूसरी यहाँ पे हम प्रॉम्प्ट डाल के देखते हैं। तो दूसरा प्रॉम्प्ट हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब यहाँ पे हम चाह रहे हैं कि एक जो कछुआ है वो दौड़ रहा है, खरगोश से तेज दौड़ रहा है और उस दौड़ते दौड़ते वो कोल्ड ड्रिंक भी पी रहा है। तो क्या इस तरह की इमेज भी GEMINI हमें बना के दे सकता है? तो यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो कि GEMINI ने एक इमेज बनाई है जिसमें उसने चार इमेजेस हमें बना के दी हैं और ये वाला जो इमेज है वो हमें बहुत अच्छा लग रहा है, फनी लग रहा है थोड़ा सा। हम इसको भी यहाँ से डाउनलोड करके देखते हैं। इसको सेव कर लेते हैं और देखिए ये इमेज कुछ इस तरह की बन के आई है और कहीं भी कोई भी वाटरमार्क यहाँ पे नहीं है।
अब यूट्यूब वीडियोस को ये कैसे सर्च कर सकता है? तो मैंने यहाँ पे लिखा मुझे एक्सेल के बारे में कुछ बेस्ट वीडियो सर्च करके दो, और मैंने इसको एंटर किया। अब क्या ये यूट्यूब से वो वीडियो सर्च करके मुझे दे सकता है? रिजल्ट मुझे यहीं पे चाहिए। तो पहले वाले ड्राफ्ट में तो GEMINI हमें लिंक नहीं देता, लेकिन दूसरे ड्राफ्ट में GEMINI हमको हर वीडियो के लिए एक लिंक देता है। और ड्राफ्ट नंबर तीन भी अगर आप चेक करेंगे तो यूट्यूब चैनल्स के बहुत सारे लिंक हमें यहाँ पे मिल जाते हैं और जिनसे हम ये जो चीज़ें हैं वो सीख सकते हैं। तो क्या हिंदी में भी हमें लिंक मिल जाएगा? तो मैंने यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट डाला है, मुझे हिंदी में एक्सेल सीखना है, मुझे यूट्यूब वीडियोज़ दो, और मैं इस प्रॉम्प्ट को एंटर कर देता हूँ। अब देखता हूँ ये रिजल्ट में मुझे क्या देता है। तो यहाँ आप देख रहे हैं इसने मुझे अलग अलग लिंक्स दिए हैं जिसमें मैं एक्सेल सीख सकता हूँ हिंदी में। तो इस तरह से जो GEMINI है वो आपको मदद करता है अलग अलग तरह से इन सारी चीज़ों को सर्च कराने में। और अब GEMINI से हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने वाले हैं कि Abhimanyu Bhardwaj कौन है, अपने बारे में कौन नहीं जानना चाहता। तो मैं एक बार पूछ के देखता हूँ क्या ये मेरे बारे में जानता है। तो मैंने प्रॉम्प्ट डाल के एंटर किया और यहाँ पे ये बहुत ही गर्व की बात है कि इस तरह के जो रिजल्ट हैं वो यहाँ पे हमें मिल रहे हैं। देखिए आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, यहाँ पे भी दो तीन ड्राफ्ट इन्होंने बनाए हैं और यहाँ पे देखो इसको पता है कि मैं क्या-क्या काम करता हूँ, किस तरह के चैनल बनाता हूँ, मेरे चैनल के ऊपर किस तरह के वीडियोज़ हैं, कितने सब्सक्राइबर्स हैं, कहाँ रहता हूँ, ये सारी चीज़ें इसको पता है। और जितने सारे ड्राफ्ट्स में आप देखेंगे ये सब आपको यहाँ पे इस तरह से बता देगा। और हो सकता है कि कुछ जानकारी इधर उधर हो, क्योंकि मैं नहीं समझता कि आ, कोई भी आई बहुत परफेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको देता है, इसीलिए आपको इन्फॉर्मेशन एक बार रीचेक भी कर लेनी चाहिए। लेकिन बहुत हद तक ये सारी जो जानकारी है वो ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो सब्सक्राइबर हैं वो अभी ठीक नहीं है, क्योंकि वो 3.4 मिलियन के आसपास हो चुके हैं, तो ये जानकारी थोड़ी सी पुरानी है। तो इस तरह से GEMINI आपकी बहुत सारे मामलों में मदद कर सकता है। एक बार हम इसे mybigguide के बारे में भी पूछ लेते हैं। तो यहाँ पे आ, मैं एक बार लिख देता हूँ और ये प्रॉम्प्ट मैं एंटर करता हूँ, तो क्या इस चैनल के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आती है। तो यहाँ पे आप देखो इस समय जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो बिल्कुल करेक्ट आ रही है और इसने सब्सक्राइबर भी बिल्कुल अपडेटेड लिए हैं। तो यहाँ पे इसने लिखा है mybigguide Abhimanyu Bhardwaj द्वारा संचालित एक लोकप्रिय यूट्यूब चैनल है। इस चैनल के 3.49 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, जो हिंदी भाषा का एक सबसे लोकप्रिय चैनल है। और यहाँ पे जो विषय हैं वो सारे दे रखे हैं। इसके बाद चैनल की और सारी विशेषताएं दे रखी है। देखो सबसे बेस्ट जो हमारी क्वालिटी रहती है, वीडियो सरल और समझाने में आसान भाषा में बनाए जाते हैं, जटिल बातों को भी बड़ा अच्छे से समझाया जाता है। और देखो ये लिखा भी है कि कब से शुरू किया है, संस्थापक कौन है, भाषा क्या रहती है, वीडियोज़ कितने डाले हैं, सारी जानकारी इसने मुझे यहाँ पे दी है। तो वाकई में GEMINI ने मुझे खुश कर दिया है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।